आज हम आपके समक्ष सिलेंडर से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां लेके आए हैं। यदि किसी आयत की एक भुजा को स्थिर रखकर इस भुजा के चारों ओर आयत को घुमाया जाए तो इस प्रकार बनी आकृति लंबवृत्तीय बेलन बेलन कहलाती है।
बेलन का आयतन volume of cylinder equals pi r squared h. Curved surface area of cylinder equals 2 pi r h. Total surface area of cylinder equals 2 pi r h plus 2 pi r squared.
आप सभी का यहाँ तक जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। Like, share and comment on this video and subscribe to Kirtiman Academy.